Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, DC inverter air condition में क्या होता है, Compressor वहाँ पे ऑन होता है तो उस समय क्या होता है, फ़ौरन ही बंद हो जाता है, मतलब तुरंत बंद हो जाता है, ट्रिपिंग की प्रॉब्लम आ रही है। तो आपके सामने भी अगर ये फॉल्ट आ रहा है तो आप उसको कैसे सॉल्व कर सकते हो। तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को पूरा वॉच करना है, जिससे कि मैं आपको जो इन्फॉर्मेशन दूँ वो अच्छे से समझ आ जाए। टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले आपको देखना है कि आपका जो Compressor है उसमें जो रेफ्रिजरेंट है वो ओवर नहीं होना चाहिए। अगर ओवर होगी तो इस कंडीशन में आपका Compressor ट्रिप होकर बंद हो जाएगा। एक चीज़ का और नोट कर लेना है कि अगर आपकी गैस भी वहाँ पे कम होगी, जो रेफ्रिजरेंट है वो कम होगी, अगर inverter मॉडल है तब ठीक है, तो वहाँ पे क्या होगा, आपका Compressor ट्रिप होकर बंद हो जाएगा। वो इसलिए क्योंकि लो प्रेशर जो कूलिंग कॉयल सेंसर होता है वहाँ पे क्या हो, लो प्रेशर सेंस करेगा, तो इस वजह से आपका जो Compressor होगा वो ट्रिप होकर बंद हो जाएगा, ठीक है। अगर रेफ्रिजरेंट कम है तब, अगर रेफ्रिजरेंट ओवर होगी तब भी ये दिक्कत आएगी inverter मॉडल में, ठीक है। अगर आपका नॉन inverter अगर उसमें भी अगर जो रेफ्रिजरेंट है वो ओवर है फिर भी वो cut off हो जाएगा, मतलब ट्रिप होके बंद हो जाएगा और उसका हेड प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो ये दिक्कत आती है, ठीक है। तो आपका inverter मॉडल air condition है और वहाँ पे क्या है, Compressor आपका फ़ौरन ही ऑन होता है और उसके बाद बंद हो जाता है, तो ये मतलब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। तो वहाँ पे आपको सबसे पहले चेक करना है कि आपकी रेफ्रिजरेंट लो एंड हाई, ये दोनों चीज़ आपको चेक करना है। उसके बाद आपको देख लेना है कि वहाँ पे आपका जो सिस्टम है वो कहीं से जैसे हीटिंग कंडेंसर या फिर आपका एपोरेटर या फिर फिल्टर है वो चोक नहीं होना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा डस्टी होगा तो इस कंडीशन में आपका Compressor ट्रिप होकर बंद हो जाएगा। आप ब्लोअर स्पीड देख लें, ब्लोअर की स्पीड एकदम प्रॉपर तरीके से निकलना चाहिए, वहाँ पे लो नहीं होना चाहिए। अगर वहाँ पे ब्लोअर स्पीड कम होगी तो आपके जो डीसी कैपेसिटर होते हैं वो वीक हो जाते हैं, तो आप वो देख लें। उसके बाद आपको जो ब्लोअर में होता है, ब्लोअर बहुत ज़्यादा डस्टी नहीं होना चाहिए। अगर वो डस्टी होगा तो वहाँ पे क्या है, स्पीड भी कम होगी और उसके बाद एपोरेटर पर आइस आना स्टार्ट हो जाएगी और आपका Compressor ट्रिप होके बंद हो जाएगा। तो आपको ये चीज़ सारी स्टेप बाय स्टेप चेकआउट कर लेना चाहिए। उसके बाद आपको चेकआउट करना है कि आपके outdoor unit की फ़ैन मोटर है वो प्रॉपर तरीके से उसकी स्पीड निकालना चाहिए, मतलब जो हीटिंग है वो प्रॉपर तरीके से बाहर निकाला है जो हीटिंग कंडेंसर की है, ठीक है। तो वहाँ पे outdoor unit की जो फ़ैन मोटर है वो आप देख लें कि प्रॉपर तरीके से चलना चाहिए। अगर उसकी जो कैपेसिटर होते हैं डीसी कैपेसिटर वो वीक हो जाते हैं तब ये दिक्कत आती है, ठीक है। तो आप उसकी स्पीड देख लें, उसके बाद अगर स्पीड ठीक है उसके बाद भी ये दिक्कत आ रही है तब आपको सबसे जो चेकआउट करना है वो ये चेकआउट करना है कि आपका जो Compressor है, Compressor की वाइंडिंग को चेकआउट करना है, ठीक है। तो आप Compressor की वाइंडिंग चेकआउट करें कि Compressor की वाइंडिंग एकदम प्रॉपर तरीके से है या नहीं, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है dc inverter air condition में अभी जो फॉल्ट आया था थोड़े दिन पहले, तो वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। तो सब कुछ ठीक था, उसकी पीसीबी भी ठीक थी, outdoor unit की पीसीबी सप्लाई आउट कर रही थी, इंडोर यूनिट की पीसीबी आउट कर रही थी। फिर वहाँ तक जो outdoor unit की पीसीबी वहाँ पे यूईडब्ल्यू पे हमने सप्लाई चेकआउट करी, डीसी एंड एसी वहाँ पे भी सप्लाई चेकआउट मतलब चेकआउट कर रही थी, ठीक है। बट फिर भी वहाँ पे क्या है, Compressor एकदम स्टार्ट होता था, फिर उसके बाद फ़ौरन ही बंद हो जाता था, ये दिक्कत आती थी, ठीक है।
तो ये दिक्कत दो रीज़न होते हैं, मैं दोनों रीज़न आपको बताऊंगा कि क्यों आती है, ठीक है। तुरंत ही ऑन होता है फिर बंद होता है। इससे पहले जो रीज़न बताएं वो भी मतलब ये ट्रिपिंग से रिलेटेड है, जो dc inverter air condition है, ठीक है। तो वहाँ पे क्या है, हमने वाइंडिंग को चेकआउट करा, वाइंडिंग एकदम ओके दिखा रहा था, कोई दिक्कत नहीं थी। फिर हमने क्या किया, एक मतलब उसके पास में एक यूनिट सेम लगा था, तो हमने आउटडोर यूनिट की पीसीबी चेंज करी। उसके बाद हमने देखा कि सब कुछ ठीक था, मतलब हालांकि वो जो पीसीबी थी वो भी सप्लाई आउट कर रही थी, मगर फिर भी हमने उसको ऐसा किया, ठीक है। तो उसके बाद भी यही दिक्कत आ रही थी, Compressor जो है उसका ऑन होता था, तुरंत ही घूं घूं की आवाज़ करता था और बंद हो जाता था, ठीक है। तो उसके बाद बैंडिंग ठीक थी, सब कुछ ठीक थी, मगर उसके Compressor के रूटर में फॉल्ट था। हालांकि बैंडिंग ठीक दिखा रहा था, बट उसके Compressor में जो रूटर होता है उसमें फॉल्ट था। तो हमने उसको मतलब Compressor को रिप्लेस करा, उसके बाद जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई। और हाँ, जो उसमें पीसीबी लगी थी आउटडोर यूनिट की, वो हमने दूसरे में लगाई तो उसका Compressor चल गया, मतलब एकदम ओके था, कोई दिक्कत नहीं थी। और एक जो दूसरी दिक्कत होती है, दूसरा जो रीज़न होता है वो ये होता है आपका जो आपने कभी भी अगर इन्वेट dc inverter air conditioner हो, वहाँ पे आर बत्तीस ए रेफ्रिजरेंट है या फिर आर चार सौ दस ए रेफ्रिजरेंट है, वहाँ पे आपको कभी भी हाफ गैस चार्ज नहीं करना है। मैंने इससे पहले ही वीडियो अपलोड की, उसमें भी मैंने आपको बताया कि अगर गैस वहाँ पे 95 या 85% है तब आप टॉपअप कर सकते हैं, वरना आप जितनी गैस है सारी गैस को निकाल दें वहाँ से यूनिट से और अच्छे से वैक्यूम करें। वैक्यूम आप 45 मिनट्स करेंगे, वैक्यूम का आपको ध्यान रखना है, प्रॉपर तरीके से वैक्यूम होना चाहिए, ठीक है। और जब चार्जिंग लाइन जहाँ हम लगाते हैं वहाँ पे वहाँ पे क्या होता है, लीक नहीं होना चाहिए। जहाँ पे हम चार्जिंग लाइन सक्शन वाली जो होती है थ्री एट की लाइन वहाँ पे लगाते हैं, तो वो चार्जिंग लाइन कहीं से लीक नहीं होना चाहिए, उसका बुश प्रॉपर तरीके से होना चाहिए। होता ये है कि जब हम वैक्यूम करते हैं उस समय वैक्यूम हो जाता है, बट वहाँ पे जब हम गैस चार्ज करते हैं तो उस समय उस चार्जिंग लाइन से एयर भी जाती है बाहर की। तो आप देख लें, उस चीज़ को नोट कर लें कि वहाँ पे बिल्कुल एकदम प्रॉपर तरीके से लगा होना चाहिए, एयर नहीं जाना चाहिए बाहर की। अगर बाहर की एयर गई, नमी गई, तो वहाँ पे क्या होगा, आपका जो dc inverter air condition है, चाहे वो आर चार सौ दस ए रेफ्रिजरेंट हो या फिर आर बत्तीस ए रेफ्रिजरेंट हो, वहाँ पे रिटर्न आपकी ठीक नहीं आएगी और आपका Compressor जो होगा वो ट्रिप होगा और रिटर्न तो बिल्कुल ही नहीं आएगी। जो सक्शन वाली लाइन है, सक्शन वो बिल्कुल चिल्ड नहीं होगी, आपकी डिस्चार्ज थोड़ी बहुत चिल्ड होगी, बट जो सक्शन वाली लाइन है वो चिल्ड नहीं होगी और जो लिक्विड वाली लाइन है वो थोड़ी बहुत चिल्ड होगी और कूलिंग प्रॉपर तरीके से नहीं करेगा। तो आपको क्या है, चार्जिंग लाइन को ध्यान से देख लेना, प्रॉपर तरीके से वैक्यूम करना है। होता ये है जब वैक्यूम नहीं करते हैं, हाफ गैस होती है और हाफ गैस टॉपअप कर देते हैं, तब ये दिक्कत आती है कि वहाँ पे प्रॉपर तरीके से आपका जो एयर कंडीशन है कूलिंग नहीं करता और वहाँ पे Compressor भी ट्रिप होता है बार बार, ये दिक्कत आती है। तो आपको क्या है, एक तो सिस्टम को पूरा अच्छे से वैक्यूम करना है, फिर आपको गैस उसमें फिलअप करना है, तो आपके सामने ये प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं आएगी और आपका जो यूनिट है वो अच्छे से कूलिंग करेगा। तो फ्रेंड्स, ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे न्यू विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you for watching.